अश्ञाय हैं अश्ट वेल कम बैकर टूम मैं चैनल कैसे हैं आप सब लोग घुपफली सब ठीक होंगे और अल्ला के शुकर है हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है तो आज मैं काफी दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ इतनी गर्मी है इतनी ज्यादा शदीद कि दिली ने चाता कि वीडियो भी कैमरा पकड़े और कुछ बनाएं भी तो आज मैं दो तीन दिनों के बाद वीडियो मैं बना रही हूँ और इसको फिर मैंने चोटे मोटे क्लिप्स थे उनको मैंने एक अठा किया तो फिर एक व्लॉग बन गया और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेरे पास कुछ ड्रेसिस पड़े हुए थे जो के कुछ है मैंने लास्ट यर के पड़े हुए है और जो सफाइर के दो ड्रेसिस हैं वो मैंने लिये थे अभी छोटी पे लिये थे तो लेकिन मैंने स्टिच नहीं हो सके थे क्योंके टेलर ने सीके नहीं दिये थे तो ये आस्म जोफा का ड्रेस है और ये भी मैंने लास्ट येर आनलाइन मंगवाया था और इनकी सेर लगी हुई थी बड़ी अच्छी और तब मैंने मंगवाया थो मझे बड़ा अच्छा लगा था ये है टू पीस ड्रस और इस पे बड़ी अच्छी सी इंब्राइडरी हुई हुई है पिंक कलर में और ये थे इसके पैच्छी मैं खोल के देख रही थी क्योंकि आजकल पैच्छी वाले सूट ही होते हैं और फिर टेलर को समझाना भी पड़ता है कि ऐसे ऐसे स्टेच होंगे इस तरह से और ये इसकी नेक लाइन थी और इसके साइड के भी पैनल्स अलग बने हुए थे ये मुझे बड़ा अच्छा लगा था जैसा लग रहा था पिक्चर में बिल्कुल वैसा ही अच्छा लग रहा था देखने में भी ना मतलब जब रसी हुआ तो मुझे बहुत अ मार्केट कहीं बजार कहीं शॉपिंग करने तो बस इतनी ज्यादा शदीद गर्मी है कि दिल ही नहीं चाहता बस किचन का काम कर लो और खाना बना लो बस बच्चों को देख लो क्यूंके सब बच्चों के फाइनल एक्जैम हो रहे हैं मेरे बच्चों के पेपर चल रहे थे और बच्चों को भी पिर देखना पड़ता है और टाइम से खाना बन जाए और ये वो ना तो बस मार्केट जाने को तो बिलकुल दिलनी चाहता है तो मेरे ये कुछ ड्रेसिस थे तो मैंने का इनको मैं निकाल लू और मैं देखूं कि इन में से मैं कौन सा स्टिच करा लू इड़ पे तो ये भी एक सफायर का टूपीस ड्रेस है ये दुबटा और कमीज है तो इसकी लॉन इतनी जबरदस्ती इतनी फाइन इसकी लॉन थी ना आप ये देखें और इसका प्रेंट भी बड़ा अच्छा था तो बिलकुल ये लॉन ना जो सफायर की स्पेशली लॉन होती है ना वो ऐसे नहीं होती एकठी नहीं होती ऐसे बिलकुल कपड़ा खड़ा खड़ा से रहता है तो ये इसकी शर्ट थी और ये पैनल जो थे साइट पैनल ये नीचे लग जाएंगे आगे दामन पे और ये भी बड़ा अच्छा सा एक टूपीस ड्रेस था तो ये जो मोर बाग बीच्ट्री के ड्रेसीज हैं दोनों ये लास्ट येर मेरे बच्चों ने मुझे गिफ्ट किये थे बड़े पे तो बस ये तब के पड़े वे थे तब सीजन थोड़ा एंड़ हो रहा था तो सिप्टमबर में तो फिर मैंने नहीं स्टिच कराए थे तो ये तकरी और अब मैंने फाइनली इनको निकाला था कि इनकी मैं कुछ लेसिस वगयरा कोई लेके आती हूं और टेलर को दे के आती हूं कपड़े तो ताकि एद के लिये ना कोई एक आड्रेसीज में से सिल्वा लें तो ये भी सूट मैंने लिया था अब मैंने चुटी पे ही लिया रमजान में तो ये इसके साथ सिल्का दुबटा है बड़ा ही खुबसूरत प्यारा सा तो अब ये थोड़ा तब से देख रहे हैं तो इसके साथ भी ना काफी जादा पैचीज हैं इन पर सिल्टें पड़ी हुई हैं देख देखे कपड़ों को इस सूट के साथ भी ना काफी ज्यादा पैचिस थे और ये देखें इंबराडरी इसकी इतनी फाइन सी ऐसे इंबराडरी हुई थी तो इसकी मैं देख रही थी किसे कैसे इसके पैनल्स हैं और मैं आपको भी दिखा रही हूं तो ये मेरा खाल में इसके स्लीव्स हैं ये पहले मैं खुद समझूंगी इस प तो मैं सारी चीजें खुद देख रही थी ये इसकी नेक लाइन है और इसका जो ट्राउजर है और इसका जो ट्राउजर है वो भी इंबराडीड है यानि कि उस पे भी सारी आगे फ्रंट पे इंबराडी हुई हुई है ये इसका ट्राउजर है तो ये मुझे अच्छा ले लिया था के आम पहने के लिए न तो ये एक आम सा टूपी सा ड्रेस है तो ये मैंने लोकल मार्केट से ही लिया था तो ये भी मेरे पास पड़ा आख तो फिर ने फाइनली अश सारे कपटे निकाल लिया न तो मैंने का इन मेंसे देखती हूं मैं इनको श्रिंग वगएरा करूँ और कुछ लेनी है तो वो लूँ ये भी बीच्ट्री का ड्रेस है और ये भी बड़ाई नाइस सा ऐसे लाइट सा पिंग कलर था इसका ये दुबटा इसके साथ ऐसे कलर फुल सा सिल्का दुबटा इसका बहुत प्यारा सा और साथ में इसकी शर्ट जो है वो ऐसे वी बड़ी अच्छी सी डीसेंट सी हुई हूई थी मुझे अच्छा लगा था सूट काफी ना तो फिर मैंने इसलिए ले लिया ता ये कपड़े तो मैंने ही पसंद किये थे लेकिन ये मिचे मेरे बचोंने गिफ्ट दिये थे तो ये थे मेरे सारे लॉन के ड्रेसिज आई होप कि आपको अच्छे लगे होंगे तो फिर चलें त्यारी करते हैं इद शीद की भी अब थोड़ी बहुत क्योंके थोड़ी दिन रह गया है इद में तो यहां पे मैं बना रही थी रात का खाना तो आजकल गर्मी बहुत ज्यादा है तो बस जितना भी काम कर लें चुले के आगे तो बस बड़ी मुश्कल से होता है तो यहां पे हम मैंने अलू कुछ बॉयल कर लिये थे और इसके मैं बनाऊंगी शायद आलू के कबाब अलू की टिकिया या जो भी मेरे बेटे ने खाना हुआ अलू के पराटे हो गएरा तो इसके बान जाएंगे तो यह साइट डिश भी मैंने बना ली है और इसमें अब स्पाइसे सारे डालूंगी इसमें डालेंगे हम तोड़ी सी अजवाएन, नमक, मिर्चे और सुकह दनिया और साइट में सबस दनिया थोड़ी सा डालेंगे तो फिर यह बेटर मैं रेडि करके रख लूँगी और इसका बाद मैं जो भी करना हुआ तो पिर मैं देक लूँगी पिर जो करना है तो इसमें जवाइन ज़रूर मैं डालती हूं उसका अच्छा टेस्ट आता है फ्लेवर अच्छा लगता है और सुखे दन्यों को भी आप ऐसे हाथ से क्रेश करके ना मुटा मुटा तो वो डाल दे सालन बी बना रही थी आज मैं बना रही हूँ आलो औड शिमला मिट्चों का सालन और बच्चे तो वेजटेबल बिलकुल पसंद नहीं करते लेकिन हर चीज़ पकानी क्या है और खानी भी चाहिए और सालन को आदद पी डालनी चाहिए तो साथ साथ में क्यूंकि और गर्मी में तो डालें और ऐसी सबजी यह अच्छी लगती है ज्यादा तो यहां पर बसी थोड़ा बहुती काम रह गया और देखेंगे आगे क्या करना है तो मैंने जो ड्रेसिस दिखाएं हैं उनका भी देखूंगी मैंने क्या करना है आगे लेसिस वगयरा कुछ लाओंगी बजार अगर चक्कर लगा तो और कल तो बड़ा अच्छा मोसम हो गया था रात को बारिश भी हुई बहुत ज्यादा और लेकिन आज फिर वैसी ही गर्मी है गर्मी पे कोई असर नहीं पड़ा तो बस यहां पे सालन हो रहा है तियार इसमें मैंने अलू भी डाल दी है थोड़े से तो इसको थोड़ा सा भून कर इसको फिर मैं दम पे रख दूंगी और फिर यहां इस्ता इस्ता अलू गारा गल भी जाएंगे और इसकी बुनाई भी होती रहेगी साथ साथ न तो यहां पे हो गया है मारा सालन रेड़ी तो बस इसके बाद फिर यह शाम का टाइम है तो य के बात यहां पे आके एंड हुई कि यह आलूओं को जो मैंने बैटर बनाया था उसके बन रहे हैं अब सेंड्विचिज तो बच्चे आगए से टूजिशन से और उन्हें ने कहा कि हमने कुछ और नहीं खाना तो हमने बस यह सेंड्विच हमें बना दें आजकल गर्मी में बना लिए सेंडविचिज यह सादा सेंडविच है इसमें कोई सौस कोई कैचचप कोई यूज नहीं होता यह सिम्पल इसमें यालूं का बटर डाल कर और इसको हम सेंडविच में करमें रख देंगे और हलका से इसको ग्रीज कर लेंगे आइल के साथ हैं तो यहjang अच्छे तो इसको अच्छा सा प्यारा सा कलर दे लेंगे इसको प्री हीट कर लिया मैंने सेंड़िश मेकर को तो इसको अब हम करतेंगे बंद और ये देखें इसके कितनी अच्छी से लूकला गरी है तो ये बड़े अच्छे लगते हैं कैचप के साथ खाएं और आप लोग भी खाए अपने घरों में बना के अँजॉủ करें तो यहां पर मैंने कफ़े सारे बना लिये थे बच्चों के लिए और यही उनकर डीनर था आजका तो यहां पे ये खीर की रैसिपी तो हम ने रिकाडनी की तो ये मेरी सास ने बनाई थी खीर ममी ने और यहाँ पे अब हम पलेटों में डाल रहे हैं क्योंके हमने ये निबर्ज में देनी थी और आज तो बस बब Bear उनोंने रख ली थी खीर और यहां पे डड़ी होगी थी तो बस यहां पे अब कुप्रेटों में निकाल लेंगे और थोड़ा सोपर से गार्णिश करेंगे और यह हम अपने ने बर्ज में दे देंगे तो बड़ी मज़े की बनी थी तो यह थी मेरी आज की वीडियो I hope कि आपको अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज डू सब्सक्राइब मैं चैनल वीडियो को लाइक और शेयर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफीज and थेंक्स पर वाचिंग झालो झाल झाल